आजकल जिंदगी इतनी फास्ट हो गई है ना, आप गेम खेल लो, आप कंटेंट क्रिएटर हो, आपको कुछ भी चाहिए, इंटरनेट स्पीड क्यों ना हो, हर चीज चाहिए बिल्कुल फास्ट एकदम, मतलब टाइम ना लगे। तो पीसी की स्टोरेज फास्ट क्यों नहीं होनी चाहिए? और आज भी कुछ लोगों के हिसाब से फास्ट स्टोरेज का मतलब ssd है कि बस ssd लगा दो हो जाएगा। भाई ssd में भी काफी टाइप की वैरायटी है। तो आपने टाइटल में पढ़ लिया होगा, आज हमारे पास है Seagate की Firecuda 530 gaming ssd। ये हमारी PCI Gen 4 NVMe M.2 वाली ssd है। अब जैसे ये gaming ssd है, ऑब्वियसली फास्ट स्पीड है, तो जो भाई gen 4 है, gen 4 की read and write speed Gen 3 से दो गुना ज्यादा तेज है, और अगर आप हार्ड ड्राइव से कंपेयर करोगे तो उससे बारह गुना ज्यादा तेज है। मतलब अभी क्या बताऊं, पूरी वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो पहले डब्बा खोल लेते हैं। इसके अंदर से हमारे को मिलती है एक हमारी ssd, और आप देख सकते हो लगी लगाई हीट सिंक के साथ हमारे को मिलती है ये। और यहाँ पे हमारे को मिल जाते हैं कुछ स्टिकर्स, और यहाँ पे रेस्क्यू डेटा रिकवरी सर्विसेज का कार्ड मिल जाएगा, एक वारंटी की बुकलेट, और एक लास्ट में हमारे को क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाएगी। तो भाई कुछ यही है डब्बे के कंटेंट्स वगैरह। तो अब सीधा बात कर लेते हैं ssd के बारे में। सबसे बेस्ट पार्ट मुझे क्या लगा इसके बारे में कि इसमें हमारे को प्री अप्लाइड हीट सिंक मिलती है। जैसे हम यूजुअली ssd बाय करते हैं तो हमारे को हीट सिंक अलग से लेनी पड़ती है, और वो हीट सिंक अलग से लेने के बाद इतनी बढ़िया फिटिंग भी नहीं आ पाती उसकी। इसके ऊपर आपको लगी लगाई हीट सिंक मिलती है। और ssd के लिए भाई हीट सिंक ना मतलब आज की डेट में मैंडेटरी मान लो आप, क्योंकि जब हमारी read and write speed increase होती है ना तो ऑब्वियसली भाई टेम्परेचर भी ज्यादा होंगे, क्योंकि तेज चलता है ना मामला। तो उसके हिसाब से भाई अपनी ssd को ठंडा रखना ही बहुत जरूरी है। और इसको gaming ssd नाम इसलिए भी दिया गया है क्योंकि ये PlayStation 5 में इजीली सपोर्टेड है। PlayStation 5 में हमारे को जब ssd लगानी होती है तो उसके साथ हीट सिंक मैंडेटरी चाहिए होती है, तो ये स्पेसिफिकली PS5 supported है क्योंकि gen 4 वाली है और हीट सिंक भी इसके साथ आती है, तो कोई टेंशन ही नहीं है। And ultimately the build quality of heat sink भाई बहुत सही मिलती है हमारे को यहाँ पे। अब इसको gaming ssd नाम इसलिए दिया है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे स्पेशल फीचर्स हैं जो शायद आपको पता होने चाहिए। ये हमारी 5100 TBW के साथ आती है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इजीली समझाता हूँ। 5100 टेराबाइट्स रिटर्न। अब हमारे पास जो ssd आई है वो दो टीबी की है, जो 5100 TBW है वो 4 टीबी की ssd के लिए है, हमारे पास दो टीबी वाली है, तो इसका जो TBW है टेराबाइट्स रिटर्न वो 2550 हो गया, जस्ट हाफ। तो अगर मैं आपको 4 टीबी के हिसाब से बताऊं ना, इसका अगर हम 70% राइट और डिलीट करें रोज, तो ये हमारे को पांच साल तक की ड्यूरेबिलिटी देती है। मतलब पांच साल भी अगर रोज आप इतना डेटा डिलीट और राइट करोगे ना, तब भी आपके ssd को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और ये बहुत बड़ा नंबर है, इतना डेटा हम दस सालों में भी रीड एंड डिलीट नहीं कर सकते। और इसके अंदर हमारे को तीन साल के लिए रेस्क्यू डेटा रिकवरी सर्विसेज मिलती है, यानी कि तीन साल तक आपका डेटा एक्सीडेंटली डिलीट हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो भाई वेल नोन सर्विसेज है जिनका सक्सेस रेट 95% तक है आपका डेटा रिट्रीव करने में। तो आपको डेटा लॉस के बारे में सोचने की भी कोई ऐसे टेंशन नहीं है। तो ये तो मोटे मोटे की फीचर्स हो गए इसके बारे में। अब सीधा इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। मैंने इसको ना मैंने पीसी में भी इंस्टॉल किया था, और पीसी में इंस्टॉल करना इतना मुश्किल नहीं है, जस्ट आपको एम डॉट टू स्लॉट में जैसे लगानी होती है और उसके बाद अपना स्क्रू टाइट कर दो और ये हमारी ssd यहाँ पे लग गई। बस आपको एक चीज ये कंफर्म करनी है, जो आपका मदरबोर्ड है वो gen 4 ssd support करता है या नहीं। तो ssd को चेक करने के लिए सबसे पहले क्रिस्टल डिस्क मार्क का टेस्ट किया हमने। जेन 3 और gen 4 का यहाँ पे कंपैरिजन आप देख सकते हो। जेन 3 में maximum read and write speed हमारी जो है thirty four hundred twenty seven hundred Mbps approx, और जो हमारी gen 4 ssd है यहाँ पे आप देख सकते हो seventy three hundred approx read speed है और 7000 हमारी अप्रॉक्सीमेटली राइट स्पीड है। जो ब्रांड ने प्रॉमिस किया है उससे भी हमारे को अच्छे स्कोर्स मिल रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद हमने windows का बूट टेस्ट भी चेक किया, और windows के बूट टेस्ट में ना मेरे को ज्यादा फर्क नहीं लगा। नाइन सेकंड्स अप्रॉक्सीमेटली लगे हमारे को gen 4 में और टेन टू इलेवन सेकंड्स लगे हमारे जेन 3 में, तो इसमें कोई खास इतना फर्क है नहीं।
और इस ssd को ना मैंने हीट सिंक के बिना भी टच करके देखा, तो आप अपने सामने स्कोर देख सकते हो हीट सिंक के साथ रीड एंड राइट स्पीड और टेम्परेचर्स कितने और हीट सिंक के बिना read and write and temperatures कितने। काफी ड्रास्टिक डिफरेंस हमारे को दोनों के अंदर मिला है। तो यहाँ पे PS5 पे ssd लगाने से पहले मैंने सोचा लोडिंग टाइम्स चेक कर लिए जाए। अनचार्टेड हमने यहाँ पे चलाया था, हमारे को अप्रोक्सीमेटली 15 सेकंड्स लगे थे इसको प्रॉपरली गेम को लोड होने में। एंड अप्रॉक्सीमेटली 7 सेकंड्स लगे हमारे को गोस्ट ऑफ सुशीमा को लोड करने में, जो उसकी ओल्ड ssd है PS5 की अपनी स्टॉक ssd जो आती है। अब आ जाते हैं PlayStation 5 की टेस्टिंग के ऊपर। PlayStation 5 में लगाना भी कोई मुश्किल काम नहीं है, जस्ट आपको साइड वाला फ्लैप इजीली खोल लेना है और उसके बाद कुछ अंदर से ऐसी स्पेस आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आपको अपनी ssd लगानी है और अपना स्क्रू जो है यहाँ पे आपको टाइट कर देना है। तो PlayStation 5 में भी लगाना ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है। तो यहाँ पे ssd लगाने के बाद कुछ ऐसा मैसेज आएगा, तो हमारे को यहाँ पे ssd अपनी फॉर्मेट करनी होती है और फॉर्मेट होने में यहाँ पे हमारे 2-4 सेकंड लगते हैं और ये फॉर्मेट हो गई। तो यहाँ पे अगर हम स्टोरेज में जाते हैं तो एम डॉट टू स्टोरेज आप यहाँ पे देख सकते हो, Seagate Firecuda 530 हमारी यहाँ पे शो कर रहा है और फ्री स्पेस पूरी की पूरी दो टीबी यहाँ पे दिखा रहा है। और यहाँ पे गेम्स को मूव करना बहुत ईजी है। यहाँ पे हम वही दो गेम शिफ्ट कर लेते हैं जो हमने पहले टेस्ट किए थे, अनचार्टेड और गोस्ट ऑफ सुशीमा। और यहाँ पे टोटल 120 जीबी के हमारे दोनों गेम्स हैं। तो यहाँ पे हम इसको मूव दबा देते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी ही फास्ट स्पीड पे मूव हो रहे हैं। एक सौ बीस जीबी का गेम है और सामने लोडिंग की परसेंटेज आप अंदाजा लगा सकते हो कि स्पीड कितनी तेज है इस ssd की। तो यहाँ पे हमारे एम डॉट टू स्टोरेज में दोनों गेम्स मूव हो चुके हैं। अब हम इनकी लोडिंग स्पीड टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा अनचार्टेड 4 9 सेकंड्स में प्रॉपरली ओपन हो चुका है और 6 सेकंड में हमारा गोस्ट ऑफ सुशीमा लोड हो गया है। तो भाई देख लिया अपने ssd के बारे में, रीड एंड राइट स्पीड्स हो गई, बूटिंग टाइम वगैरह हो गए, गेम के लोडिंग टाइम्स हो गए, हर चीज कितनी ज्यादा फास्ट हो जाती है एक स्टोरेज से। मतलब प्रोसेसर हो गया, रैम हो गई, फिर ग्राफिक्स कार्ड हो गया, वो एक अलग चीज है, लेकिन आपकी स्टोरेज भी मैटर करती है। और इसमें ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपको दो टीबी वाली ही परचेज करनी है। इसके अंदर हमारे को चारों वेरिएंट मिल जाएंगे, फाइव वन टू जीबी से लेके फोर टीबी तक। तो जैसा आपका बजट है वैसे भी बाय कर सकते हो। तो भाई ये वाली ssd आपको लेनी चाहिए या नहीं, ये आपकी यूसेज पे डिपेंड करता है। आप गेमर हो, आप कंटेंट क्रिएटर हो, आपके लिए टाइम ही पैसा है, तो कोई चीज फास्ट हो जाए तो क्या दिक्कत है। और जो ssd के प्राइसेस है वो भी काफी कंपेटेटिव है। डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूंगा, आपको चेकआउट करनी है वहां चेकआउट कर सकते हो। लाइक भी मार सकते हो वीडियो, सब्सक्राइब करो चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।